आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Good morning students. तो आज का हमारा क्वेश्चन है what is long sightedness. Long sightedness किसे बोलते हैं? हमें दो कॉजेस बताने हैं long-sightedness की, ठीक है, और हम लोगों को रे डायग्राम्स की मदद से एक्सप्लेन करना है, ठीक है, इस क्वेश्चन को। और पहला रे डायग्राम हमें बताना है eye ray defect of long sightedness, और दूसरा हमें करेक्शन बताना है कि भाई अगर लॉन्ग, long-sightedness अगर किसी को प्रॉब्लम है तो उसको करेक्ट कैसे कर सकते हैं। तो देखो इसको देखना स्टार्ट करते हैं। जैसे कि नाम से समझ में आ रहा है long-sightedness, इसका मतलब आपको दूर की चीज़ दिखाई देती है, मतलब पास की चीज़ दिखाई नहीं देती, राइट। तो इसको मैं कैसे डिफाइन कर सकता हूँ कि it is a defect of human eye in which a person faces difficulty faces difficulty in seeing nearby objects nearby objects clearly. तो अगर किसी इंसान को पास के ऑब्जेक्ट्स को देखने में प्रॉब्लम हो रही है तो वो long-sightedness की प्रॉब्लम से सफर कर रहा है कि लॉन्ग यानी कि दूर की चीज़ दिखाई दे रही है लेकिन पास की चीज़ दिखाई नहीं दे रही, ठीक है। तो हम लोगों ने इसमें वही चीज़ लिखी हुई है कि हमें पास की चीज़ देखने में प्रॉब्लम होती है। चलो हम लोग समझ तो गए कि होता क्या है, पर इसका रीज़न क्या है। इसके रीजंस को समझने के लिए, इसके कॉजेज़ को समझने के लिए पहले हम डायग्राम्स देख लेते हैं। डायग्राम देखेंगे ना तो बहुत ईजिली हमें क्वेश्चन समझ आने लगेगा। ओके, तो देखो डायग्राम में हम क्लियरली देख सकते हैं कि इस डायग्राम में ये है एक normal near point. Near point का मतलब क्या है कि उसे इतने पास की चीज़ दिखाई दे रही है, ठीक है। हाइपरमेट्रोपिक आई में ये इशू है कि जब आप किसी ऑब्जेक्ट को ज़्यादा पास ले आते हो, ठीक है, ये डिस्टेंस आप मान सकते हो जैसे 25 सेंटीमीटर का है, जो ह्यूमन आइज के लिए बाय डिफॉल्ट ठीक माना जाता है कि हाँ भाई आप इतने डिस्टेंस तक किसी चीज़ को देख सकते हो 25 सेंटीमीटर तक। पर इतने पास अगर मैं चीज़ को लेके आया तो ये जो मेरा ऑब्जेक्ट है इसकी इमेज देखो कहाँ बन रही है, बिहाइंड द रेटिना बन रही है, ठीक है। इसका रीज़न ये है कि जो मेरे आई lens है उसके पास इनफ कन्वर्जिंग पावर नहीं है, क्योंकि अगर मुझे इसे रेटिना के ऊपर बनाना था तो मुझे थोड़ा ज़्यादा कन्वर्ज करना पड़ता, राइट। ये जितना मोड़ पा रहा है उससे ज़्यादा मुझे मोड़ना पड़ता तभी जाके ये रेटिना पे बनता, पर आइज़ के पास इतनी पावर नहीं है। तो हम लोग समझ गए एक रीज़न तो इसका ये हो सकता है कि हमारी आइज़ के पास इतनी कन्वर्जिंग पावर नहीं है। सेकेंड रीज़न क्या हो सकता है कि भाई आइज़ तो ठीक काम कर रही है लेकिन आपकी जो आई बॉल है वही छोटी है। नॉर्मल लोगों की आई बॉल जो होती है वो अगर इतनी होती तो सोचो आपका सही बन रहा होता, बट अब आपकी आई बॉल ही छोटी है तो ये भी एक डिफेक्ट है, राइट। तो हम लोग समझ गए ये दो रीजन से हमें हाइपरमेट्रोपिक आई की प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है। तो कॉजेज अगर मैं लिखना चाहूँ तो सबसे पहला तो हम कॉज लिख सकते हैं कि less converging power, less converging power of eye lens, ठीक है। या इसको ऐसा भी बोल सकते हो कि ciliary muscles unable to contract, unable to contract. इसका क्या मतलब है, देखो जब हमारे मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं ना, सिर्फ उसी टाइम पे हमारी आई लेंस जो है इसकी कन्वर्जिंग पावर बढ़ती है, ठीक है। पर हमारे मसल्स वीक हो सकते हैं, जैसे मान लो ओल्ड एज के टाइम पे मसल्स वीक हो जाते हैं, तब ये प्रॉब्लम अराइज हो सकती है। और सेकंड जो है मैं बोल सकता हूँ शॉर्ट आई बॉल, सिंपल। अगर आई बॉल ही छोटी है तो आपकी लेंस भले ही ठीक काम कर रही हो, पर आई बॉल की छोटे होने के कारण आपकी इमेज पीछे बन रही है, ठीक है। अब हमने इसमें जो दो डायग्राम देखने थे ना, वो डायग्राम देखो, फर्स्ट और सेकंड डायग्राम हमें यहाँ पे देखने थे। तो फर्स्ट डायग्राम मेरे पास क्या हो गया, ये वाला हो गया, और सेकंड डायग्राम मेरे पास हो गया ये वाला, ठीक है। पहले में हमें रे डिफेक्ट बताना था लॉन्ग साइटेडनेस का, तो ये है असली डिफेक्ट जो आप इसमें देख पा रहे हो कि जब पास में चीज़ रखी है तो उसकी इमेज सही जगह पे नहीं बन रही। और ये है करेक्शन। करेक्शन हमने कैसे किया, हमारी आइज़ के पास कन्वर्जिंग पावर कम थी ना, तो कन्वर्जिंग पावर बढ़ाने का सिंपल तरीका है कि अपनी आइज़ के आगे एक और कन्वर्जिंग लेंस लगा दो, राइट। तो देखो ये जो ऑब्जेक्ट ऐसा देखो पास का ऑब्जेक्ट था, इसको थोड़ा कन्वर्ज कर दिया, और अगर इन, इन रेस को थोड़ा सा पीछे एक्सटेंड करें तो ऐसा लग रहा है कि ये रेस थोड़ी दूर से कहीं से आ रही हैं, राइट। और यहाँ की चीज़ तो सही से दिख रही थी हमारी आइज़ को, तो हम लोग उस चीज़ को देख पाते हैं, ठीक है। तो इसका basic क्या तरीका है इसको ठीक करने के लिए कि एक आई lens लगा, एक lens यूज़ कर लो जिसकी कन्वर्जिंग पावर थोड़ी सी ज़्यादा हो, मतलब जो कन्वर्जिंग टाइप की lens हो वो यूज़ कर लो। अब बाकी देखते हैं, what type of what eye has near point of distance this, what sort of spectacles would, would be needed to reduce the near point to this. Also calculate the power of the lens required, is this long sightedness or short sightedness. तो देखो सोच के देखो कि एक बंदे का जो नियर पॉइंट है वो 0.75 पे है, ठीक है, 0.75 मीटर्स, और नॉर्मली इंसान का 0.25 मीटर्स पे होता है। इसका मतलब पास की चीज़ वो नहीं देख पा रहा होगा, राइट। तो अगर पास की चीज़ उसे दूर दिखाई दे रही है तो ये प्रॉब्लम किसकी है, ये प्रॉब्लम है लॉन्ग साइटेडनेस की। तो हम लोग इस वाले क्वेश्चन को सॉल्व करते जाते हैं। बी पार्ट में मुझे पता चल गया कि जो प्रॉब्लम है वो लॉन्ग साइटेडनेस की प्रॉब्लम है, ठीक है। चलो पहली चीज़ क्लियर हो गई। अच्छा, इसके अलावा और क्या चाहिए, हाँ मुझे ये बताना है कि उस बंदे का इस टाइम नियर पॉइंट है 0.75 मीटर्स और मुझे नियर पॉइंट चाहिए 0.25 मीटर्स पे, ठीक है। तो मैं लिख सकता हूँ कि उसका जो नियर पॉइंट है वो है 0.75 मीटर्स और उसको जो चाहिए रिक्वायर्ड नियर पॉइंट, ठीक है, मैं आर से बोल देता हूँ, आर एन पी जो है वो है 0.25, जो कि बाय डिफॉल्ट हर एक इंसान का इतना ही होता है।
ठीक है? हमें पावर ऑफ़ lens बतानी है कि इस इस काम के लिए कितनी पावर ऑफ़ lens लगेगी, ठीक है? अब देखो बेसिकली इसका क्या मतलब है? ऑब्जेक्ट अगर इतना पास रखा होगा तब भी मुझे दिखना चाहिए, राइट? लेकिन हमें दिखेगा तो है नहीं क्योंकि हमें इतनी दूर पे दिखता है। तो बेसिकली मुझे एक ऐसी lens लगानी है जो यहाँ पे रखे ऑब्जेक्ट की इमेज यहाँ बना दे, समझ पा रहे हो? क्योंकि इस lens ने क्या किया था, ऑब्जेक्ट यहाँ रखा था और इसकी वर्चुअल इमेज बना दी पीछे कहीं, ठीक है? तो हम लोग समझ गए कि ये आरपीएम कुछ और नहीं है यार, ये ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है, ठीक है? तो माइनस में 0.25 मीटर्स रखेंगे क्योंकि हम लोग अकॉर्डिंग टू साइन कन्वेंशन हमेशा लेफ्ट साइड पे ऑब्जेक्ट को नेगेटिव लेते हैं। वी, वी कितना होगा सोचो, वी मतलब इमेज डिस्टेंस, और हमें पता है इमेज भी लेफ्ट साइड पे ही बननी चाहिए, तो ये होगा minus zero point seven five metres. अब मुझे फोकल लेंथ निकालनी है तो अब ये निकाल सकते हैं, फोकल लेंथ निकाल लेंगे तो पावर भी निकल जाएगी। तो चलो one by F is equal to one by V minus one by U, ठीक है? इस फार्मूले को यूज़ करते हैं, वन बाई वी डाल दो, one by zero point seven five minus one by ये डाल दिया, तो ये बेसिकली क्या हो गया, हंड्रेड माइनस हंड्रेड हो गया upon seventy five plus hundred upon twenty five हो गया ये, ठीक है? तो अब मेरे पास वन बाई एफ की वैल्यू हो गई माइनस हंड्रेड प्लस एलसीएम ले लेते हैं ना, तो यहाँ पे हो जाएगा थ्री हंड्रेड और नीचे एलसीएम आ गया सेवेंटी फाइव, तो ये मुझे मिल गया two hundred upon seventy five, ठीक है? और वन बाई फोकल लेंथ क्या होती है, power, one by focal length यानी कि पावर, तो पावर मेरे पास कितनी आ गई टू पॉइंट सिक्स सेवन, ठीक है? ये टू पॉइंट सिक्स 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 बनेगा, तो टू पॉइंट सिक्स सेवन, और आंसर डायोप्टर्स में आएगा क्योंकि हम लोगों ने सारी वैल्यूज एसआई यूनिट्स में पुट करी थी, तो पावर का आंसर भी उसकी एसआई यूनिट में ही आएगा डायोप्टर्स। और हम लोगों को पता चल रहा है कि इसके लिए मुझे कितनी पावर लग रही है lens की, मुझे लग रही है प्लस ज़ीरो पॉइंट प्लस में लग रही पावर, तो पॉजिटिव पावर यही चीज़ सजेस्ट कर रहा है कि जो lens यूज़ हो रही है वो है एक कन्वेक्स टाइप की lens, समझ गए? तो हमें इतना तो क्लियर हो गया कि भाई एक कन्वेक्स lens यूज़ हो रही है, और इस क्वेश्चन के हम लोगों के पास आंसर्स आ गए। What sort of spectacles are used, हम लोगों को कन्वेक्स lens के स्पेक्टिकल यूज करने पड़ेंगे, और पावर भी बता दी और प्रॉब्लम भी बता दी। अब सी पार्ट, ये सी पार्ट है, ठीक है? तो सी पार्ट को देखते हैं, an eye has a far point of two metres, ठीक है? तो एक आई है उसके पास फार पॉइंट है टू मीटर्स का, तो सी केस में फार पॉइंट टू मीटर्स है, ठीक है। What type of spectacles would need to increase the far point to infinity. देखो नॉर्मली इंसानों को दूर की चीज़ें दिखती हैं इन्फिनिटी तक की, लेकिन अगर नहीं दिखती तो ये प्रॉब्लम होती है मायोपिया की, ठीक है? मतलब आपको पास की चीज़ तो दिखती होगी पर दूर की चीज़ नहीं दिख रही, दूर की चीज़ मतलब इन्फिनिटी तक तो नहीं दिख रही, पर आपका फार पॉइंट टू मीटर है, मतलब टू मीटर से कम तो दिखता ही होगा। तो ये प्रॉब्लम है शॉर्ट साइटेडनेस की कि आपको छोटी जगह मतलब जो पास के ऑब्जेक्ट्स हैं वो दिख रहे हैं। तो ये आंसर तो हो गया शॉर्ट साइटेडनेस। अब देखो आपको कहाँ तक दिखता है, अगर आपको जहाँ तक दिखता है इमेज बननी भी वही चाहिए। इमेज चाहते हैं हम लोग टू मीटर्स पे बने क्योंकि हम टू मीटर्स तक देख सकते हैं, वही तो फार पॉइंट था, लेकिन ऑब्जेक्ट तो कहीं भी रखा हो सकता है, ऑब्जेक्ट तो इन्फिनिटी पे भी रखा हो सकता है। तो ये मेरा कॉन्फ़िगरेशन है कि भाई ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे है पर मुझे जो इमेज है वो टू मीटर्स पे चाहिए। इस चीज़ के लिए मुझे कुछ फोकल लेंथ की लेंस लगानी पड़ेगी, राइट। बस अब तो मेरा काम बहुत ईजी हो गया है। अच्छा साइन बताओ किसके क्या आएँगे? यू का साइन तो नेगेटिव आएगा, ये तो मानते ही हो, क्योंकि ऑब्जेक्ट हमेशा लेफ्ट साइड पे रखते हैं। और जो मेरा वी है वो भी नेगेटिव ही आना चाहिए, क्योंकि अगेन लेंस के तो लेफ्ट साइड पे ही इमेज भी है और लेफ्ट ही साइड पे ऑब्जेक्ट भी है। इतना समझ आ गया। तो अब वी निकाल, अब तो एफ निकाल सकते हैं, तो one by F is equal to one by V minus one by U फिर से पुट कर देते हैं, तो one by minus two minus one by minus infinity, तो ये क्या हो गया, वन बाई इन्फिनिटी तो पूरा जीरो हो गया, तो सिर्फ वन बाई माइनस टू बचा, ठीक है। तो फोकल लेंथ जो है पावर, डायरेक्टली पावर निकल गई ना, वन बाई फोकल लेंथ क्या होता है, पावर होती है, तो वन बाई फोकल लेंथ की जगह पावर लिख दिया, ये आ गया minus zero point five metres. Negative sign क्या इंप्लाई करता है यार, कि नेगेटिव साइन बता रहा है कि जो लेंस हम यहाँ यूज़ कर रहे हैं वो है कॉन्केव टाइप की लेंस, क्योंकि कॉन्केव लेंस की जो पावर है वो नेगेटिव आती है, ठीक है। हम लोग समझ गए कि इसको ठीक करने के लिए कॉन्केव लेंस लगेगी और उसकी पावर भी हमने कैलकुलेट कर ली, और यही हमें इस क्वेश्चन में बताना भी था कि किस टाइप की spectacles लगाएंगे और पावर कितनी है। तो आई होप ये क्वेश्चन अब सबको क्लियर हो गया होगा और इसको हमने सॉल्व कैसे किया वो भी समझ आ गया होगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स 8400 400 400 पर।